नमस्कार, आपके साथ मैं हूं दीपिका। Baba Siddique को गोली मार दी गई। छह राउंड फायरिंग की जाती है, जिसमें से दो गोलियां Baba Siddique के सीने पर लग गई और एक गोली लगी बराबर में खड़े शख्स के पैर पर। तो सीधा सीधा निशाना था और ये पहले से माइंड मेकअप था कि उन्हें मारना ही है। क्या ये हत्या SalmanKhan को डराने के लिए हुई है ताकि SalmanKhan घर के अंदर कैद होकर रह जाए? वेल, इन सारी चीजों के बीच में एक और बड़ा एक्शन हुआ है। Baba Siddique की पंद्रह दिन पहले ही उन्हें वाई प्लस सिक्योरिटी मिली थी और उस सिक्योरिटी के बीचों बीच भी उनकी हत्या कर दी गई। मुंबई शहर सख्ती में है, लोगों में नाराजगी है, बॉलीवुड हिल गया है इस घटना से। वहीं SalmanKhan जो कि बॉलीवुड के दबंग खान है, उनके घर के बाहर भी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। जी हां, गैलेक्सी अपार्टमेंट जहां पर सलमान सालों से अपने परिवार के साथ रह रहे हैं, वो पूरा का पूरा छावनी में तब्दील कर दिया गया है और जो सिक्योरिटी पहले रहा करती थी अब उस सिक्योरिटी को और ज्यादा बढ़ा दिया गया है। SalmanKhan की सिक्योरिटी शेरा संभालते हैं, वो एक अलग है, एक उन्हें प्रोवाइड की गई है मुंबई पुलिस की ओर से, वो भी है, लेकिन वो SalmanKhan के साथ रहते हैं हमेशा और SalmanKhan के घर के बाहर भी high security है, क्योंकि कहीं ना कहीं निशाना Baba Siddique ना होकर SalmanKhan थे। और जो ट्वीट वायरल हुआ है, जो पोस्ट वायरल हुआ है, उसमें साफ ये कहा गया है कि जो जो SalmanKhan पर प्यार बरसाएगा या फिर SalmanKhan के करीब रहेगा, SalmanKhan का साथ देगा, उसको उड़ा दिया जाएगा, उसका यही हर्ष किया जाएगा। यानी कि SalmanKhan के करीबियों पर निशाना साधा जा रहा है और BabaSiddique SalmanKhan के कितना क्लोज थे ये बताने की जरूरत नहीं है। सालों पुराना ये रिश्ता था और काफी पहले से था और आज BaBaSiddique चले गए, SalmanKhan ने अपना एक दोस्त खो।